हेलो फ्रेंड्स, मैं आपका दोस्त डॉक्टर सुनील कुमार और आप देख रहे हैं Dr Kumar education clinic. I am post doctorate in clinical medicine and the metabolic science and I am practicing as a clinical physician last two decade से मैं साउथ दिल्ली छतरपुर में प्रैक्टिस कर रहा हूँ और मैंने अपनी प्रैक्टिस में जो चीज़ें देखी हैं उसमें ट्यूबरक्लोसिस के बारे में हम आपको एक बात करेंगे कि जो पल्मोनरी टीबी है यानी कि फेफड़ों की जो टीबी है उसके अंदर खांसी बहुत सारे लोगों की ठीक नहीं होती है। उनका डॉट का जो ट्रीटमेंट है वो एंटीबायोटिक्स, एंटी एलर्जिक सब ठीक होता है और वो ले रहे होते हैं ये सब कुछ, लेकिन उनकी खांसी ठीक नहीं होती है। तो आखिर खांसी में ऐसा क्या है कि आप ट्यूबरक्लोसिस की खांसी आपको इतना परेशान करती है और वो नॉर्मल दवाइयों से भी ठीक नहीं होती। तो अभी कुछ रिसेंटली मैंने देखा है कि बहुत सारे लोग केवल इसलिए clinic में विज़िट कर रहे हैं कि उनकी खांसी एक बहुत बड़ी समस्या है। आ, फीवर थोड़ा सा ठीक हो गया उनका और दवाई काम कर रही है, वो थोड़ा बेटर महसूस कर रहे हैं, लेकिन कंटिन्यूसली नाइट टाइम और मॉर्निंग कफ उनको परेशान करता है। तो आखिर फेफड़ों की जो टीबी होती है उसमें खांसी क्यों ठीक नहीं होती है, आज हम उस पर बात करेंगे और उसका राइट सॉल्यूशन आपको देंगे। आप चैनल को सब्सक्राइब करिए, आई कैन वेल हिट करिए, अपने फ्रेंड के साथ शेयर करिए, ये आपके लिए बहुत ज़रूरी है। और जिन लोगों को ट्यूबरक्लोसिस है या खांसी है उनके लिए ये video बहुत इंपॉर्टेंट है। तो ये आपको एनलाइटन करेगा और आपके ट्रीटमेंट के साथ साथ आपको बहुत सारी ऐसी चीज़ें इसमें पता लगेंगी जिससे कि आप कम्प्लीटली ठीक हो सकते हैं और खांसी को भी बिल्कुल ठीक कर सकते हैं। देखो, सबसे पहली बात यह है कि पल्मोनरी ट्यूबरक्लोसिस में दो से तीन कंडीशंस ऐसी होती हैं कि वो कॉम्प्लिकेटेड करती हैं फेफड़ों की बीमारी को। एक है कि किसी फूड इंटॉलरेंस या फूड एलर्जी का होना, दूसरा है इन्वायरमेंटल एलर्जी का होना, और तीसरा है जो सबसे बड़ा पार्ट है कि टीबी के साथ साथ कई बार देखा जाता है कि कुछ अंडरलाइन इन्फेक्शंस भी कैरी कर रहे होते हैं। बहुत सारे लोगों को ब्रोंकल अस्थमा या नमूनिया या सीओपीडी या फिर कुछ और भी ऐसा होता है कि जो आपके केस को कॉम्प्लिकेटेड बना देता है। तो फेफड़ों की टीबी में जब एक्सरे होता है या सीटी होता है तो थोड़ा सा डीप इन्वेस्टिगेशन बहुत ज़रूरी है और उसमें फेफड़ों की एग्जैक्टली की फेफड़ों की कंडीशंस क्या है, फेफड़ों में फंगस तो नहीं है, म्यूकस के साथ साथ इन्फ्लामेशन का क्या स्टेटस है, कोई इंटरनल ब्लीडिंग तो नहीं है, कोई इंटरनल गांठ तो नहीं है फेफड़ों में, ये सब बहुत इंपॉर्टेंट पार्ट होता है। तो ज़रूरी पहले सबसे पहली जो जांच है जो एक्सरे की जांच है, यदि एक्सरे में क्लैरिटी नहीं है तो आप चेस्ट का सीटी कराइए, लेकिन बहुत अच्छे सेंटर से कराइए, मतलब प्रोफेशनल लोग आपका सीटी करें जहाँ पे कि प्रॉपरली एक्सरे एकदम क्लियर हो और आपकी रिपोर्ट में एक क्लैरिटी आपको मिले। बहुत सारे आ, मतलब ऐसे सेंटर्स हैं जहाँ पे कि आप लंग्स का एक्सरा कराने जाओगे तो आप कन्फ्यूजन वापस लेके आओगे, मतलब आप और ज़्यादा कंफ्यूज हो जाते हैं। कुछ इस तरह की टर्मिनोलॉजी या कुछ इस तरह का वो लिख देते हैं और फिर वो कुछ और भी ऐड कर देते हैं। तो ये सब चीज़ें हैं। अब दूसरी बात ये आती है कि यदि आपकी खांसी नहीं जा रही है तो फिर आपको अब क्या करने की ज़रूरत है। देखो, आपका जो ओरल ट्रीटमेंट है, जो डॉट है, उसके साथ यदि खांसी नहीं जा रही है तो आप एक स्ट्रेप्टोमाइसिन इंजेक्शन ऐड कर सकते हैं, उससे आपकी खांसी चली जाएगी। सेकंड पॉइंट, आप रोटा कैप फोराकॉट मतलब पाउडर, जैसे इनहेलर होता है वैसे ही एक पाउडर फॉर्म होती है रोटा कैप जिसे हम कहते हैं, तो आपको उसको सक करना होता है। आप रोटा कैप फोराकॉट आप ऐड कर सकते हैं, दैट विल हेल्प. एक एंटी एलर्जी का बहुत, एंटी एलर्जिक medicine का एक इसमें बहुत अच्छा रोल होता है कि आप नाइट टाइम मॉन्टेक एलसी या आ, मतलब सिट्राजिन ले सकते हैं या फेक्सोफेनाडिन ले सकते हैं, ये भी मदद करता है। और ट्रीटमेंट के साथ साथ एक एंटासिड, एंटासिड से मतलब है मॉर्निंग एम्प्टी स्टोमक आप रेबिप्राजोल डोमपरिडोन कॉम्बिनेशन कोई medicine ले लें, उससे आपको काफ़ी फ़ायदा होता है। मतलब मॉर्निंग में आप एम्प्टी स्टोमक टीबी की दवाई के साथ भी ये ले सकते हैं या ब्रेकफास्ट से पहले भी आप ये ले सकते हैं। दूसरा है कि यदि आप प्रोबायोटिक्स ऐड कर लें लाइक फ्लोरा बीसी और वाइजीलैक विद योर ट्रीटमेंट, तो आपको डाइजेशन अच्छे से होता है, आपको अच्छी भूख लगती है, प्लस आपको कॉन्स्टिपेशन नहीं रहता। और जब आपका पेट अच्छे से रेगुलेट होगा, कॉन्स्टिपेशन नहीं होगा, तो आपकी खांसी ऑटोमेटिकली चली जाएगी। अब कुछ बातें हैं कि जो फूड के लेवल पे आती हैं, आ, बहुत ज़्यादा तला भुना खाना, बाहर का खाना, ये आपको सेंसिटाइज करता है। बहुत ज़्यादा रेफ्रिजरेटर वाला फूड, ये भी आपको खांसी करता है। या फिर आपको एसिड रिफ्लेक्स है, यानी आपको बहुत ज़्यादा हाइपर एसिडिटी होती है और आपको एसिड यदि चेस्ट की तरफ फ्लो करता है तो फिर आपको कफिंग हो सकता है। उन लोगों को चाहिए कि वो अपने बिस्तर को आधा फुट ऊंचा कर लें और खाने को अच्छे से चू करके खाएं। और पल्मोनरी ट्यूबरक्लोसिस वाले पेशेंट वॉक करें, मतलब आप लाइट एक्सरसाइज करिए, उससे आपको काफ़ी फ़ायदा होता है। और यदि आपके डॉट को दो महीने से ज़्यादा हो गया है और आपको खांसी अब नहीं है और आप अपने लंग्स को थोड़ा सा स्ट्रेंथन करना चाहते हैं तो डीप ब्रीथिंग करें, या फिर रेस्प एक फ्लो वो आता है आपका रेस्पायरोमीटर, मतलब एक इंस्ट्रूमेंट होता है, उसमें तीन बॉल होती हैं, तो आप वो इंस्ट्रूमेंट ले लीजिए और उससे आप लंग्स की एक्सरसाइज करिए। तो ये ये सब चीज़ें यदि आप करेंगे तो आपकी खांसी ठीक हो जाएगी, प्लस आपके लंग्स भी काफ़ी स्ट्रेंथन होंगे। लेकिन यदि खांसी नहीं जा रही है तो इन सब चीज़ों को आपको करना होगा। और एक और इम्पॉर्टेंट बात कि रिफाम्पिसिन या आपकी जो दवाइयाँ चलती हैं, उन कुछ दवाइयों की रेजिस्टेंट डेवलप हो गई है, तो आप अपने रेजिस्टेंट भी अपने डॉक्टर से बात करके जांच करा सकते हैं ब्लड टेस्ट से कई बार ऐसा होता है कि कुछ medicine कुछ भी काम ही नहीं कर रही होती है, जिसको हम एम डी आर कहते हैं, ड्रग रेजिस्टेंट केस होता है, तो उसमें फिर लाइन ऑफ ट्रीटमेंट बदलना होगा, उसके बाद आपकी खांसी ठीक हो जाएगी। Thank you very much and take care yourself.